हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि XAMPP Server के latest version को कैसे डाउनलोड और इंस्टॉल करेंगे। तो सबसे पहले आपको XAMPP Server को यहाँ पे ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ से ओपन कर लेना है। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो यहाँ पे latest version है 8.0.13, तो इसको हम यहाँ से ओपन कर लेंगे। हम यहाँ से Windows के लिए कर रहे हैं, यहाँ से इसको ओपन कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे जहाँ पे भी लोकेशन रखना चाहते हैं इसके डाउनलोड फोल्डर का, तो उस लोकेशन को आप यहाँ पे सेटअप कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे डी ड्राइव के अंदर एक सॉफ्टवेयर नेम का फोल्डर बना के रखा हुआ है, इसको इसके अंदर हम यहाँ पे डाउनलोड कर लेते हैं। आप जहाँ पे भी रखना चाहें इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ से हम इसको डाउनलोड कर लेते हैं, जो कि अब one sixty one M B की फ़ाइल है। तो यहाँ से हमारा डाउनलोड हो गया। ठीक है, डाउनलोड हो जाने के बाद आपको यहाँ पे ओपन फोल्डर पे क्लिक कर देना है। जहाँ पे भी डाउनलोड होकर आया रहेगा इसको ओपन कर लेना है। ओपन हो गया। इसके बाद आपको यहाँ पे डबल क्लिक करके इसको ओपन कर लेना है। यहाँ से हमारा डाउनलोड हो गया। अब इसको हम इंस्टॉल करेंगे। तो यहाँ पे इसको डबल क्लिक करेंगे और यहाँ पे एस का परमिशन देंगे। ओके, तो यहाँ से मैंने एस पे क्लिक कर दिया। उसके बाद से हमारा बीटनॉमी यहाँ से ओपन होके आ जाएगा XAMPP Server. यहाँ पे ओके पर क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पे जो भी यहाँ पे कंपोनेंट्स है सारे कंपोनेंट्स को एज it is यहाँ पे रहने दीजिए। यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। और यहाँ पे सबसे मेन इंपॉर्टेंट पार्ट है कि आप इसका जो इंस्टॉलेशन का फोल्डर है इसका डेस्टिनेशन कहाँ पे रखना चाहते हैं। तो अब बेटर यही रहेगा कि आप सी ड्राइव के अंदर ना रखिए और यहाँ पे डी ड्राइव के अंदर या फिर ई ड्राइव के अंदर रख लीजिए, जिससे कि आपका जो सी ड्राइव है फुल ना हो, क्योंकि अगर बहुत सारा अगर प्रोजेक्ट आप क्रिएट करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा फुल हो जाता है। तो इसलिए हम यहाँ से डी ड्राइव के अंदर एक XAMPP नेम का एक फोल्डर हम क्रिएट कर लेते हैं और इसका जो पाथ है इसी पाथ को हम वहाँ पे कॉपी करके पेस्ट कर देंगे। तो यहाँ से हम इसके पाथ को कॉपी कर लेते हैं और इसका लोकेशन हम यहाँ पे ऐड कर देते हैं डी ड्राइव के अंदर XAMPP। ओके, ऐसे आप चेंज कर लीजिए इसका लोकेशन। इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पे जो लैंग्वेज है बाय डिफ़ॉल्ट रहने देंगे और यहाँ पे नेक्स्ट कर देंगे। फिर यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करके इसको इंस्टॉलेशन स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पे जैसे ही करेंगे यहाँ पे बिटनामी यानी कि XAMPP Server का जो भी डॉक्यूमेंटेशन ओपन हो जाता है तो उसको आप रीड भी कर सकते हैं। फिलहाल यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पे एन जो भी फाइल्स है यहाँ पे अनपैकिंग होना स्टार्ट हो जाएगा। XAMPP Server यहाँ पे इंस्टॉलेशन स्टार्ट हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं डी ड्राइव के अंदर XAMPP Server के अंदर सारी जो फाइल है यहाँ पे आना स्टार्ट हो चुका, यानी कि जितना भी फाइल्स है इसके अंदर कंपोनेंट्स है, यानी सारे कंपोनेंट पे मैंने टिक किया था, यानी सारे कंपोनेंट यहाँ से हमारा डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। तो XAMPP का फुल फॉर्म आप यहाँ से देख सकते हैं। ठीक है, तो XAMPP यानी कि इसमें MySQL, PHP, Perl और जो कि सारी अपाचे हैं वो सारी जो भी फाइल्स हैं सब कुछ यहाँ पे डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा इसके अंदर इंस्टॉलेशन। इसके बाद है विंडो डिफेंडर फायरवॉल, तो इसको यहाँ से पहले आपको अलाउ कर लेना है। अगर विंडो डिफेंडर ऑन है तो यहाँ पे आपको अलाउ करने के लिए ऑप्शन आता है, अगर ऑन नहीं है तो ऑप्शन नहीं आएगा। तो यहाँ से हम इसको कर लेंगे। फिर यहाँ पे इसको इंस्टॉलेशन आप देख सकते हैं इंस्टॉलेशन हो रहा है। इंस्टॉलेशन होने में अप्रॉक्सीमेट टेन टू ट्वेंटी मिनट लग सकता है, आपको वेट कर लेना है जब तक यहाँ पे इंस्टॉलेशन हो रहा है। तो मैंने वीडियो थोड़ा सा स्किप किया था, इसी वजह से यहाँ पे मेरा जल्दी से हो गया।
तो यहाँ से हमारा इंस्टॉलेशन हो चुका है, थोड़ा सा वेट कर लेते हैं और जब तक यहाँ पे इंस्टॉल हो रहा है। तो जैसे यहाँ पे इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो जाता है, इसका जो कंट्रोल पैनल है यहाँ से ओपन हो जाता है। तो यहाँ से हमारा कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद यहाँ पे फिनिश पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पे आप देख सकते हैं XAMPP control panel version 3.3.0 ऐसे कुछ करके लिख के आया है। तो इस तरह से आप यहाँ से इसको देख सकते हैं और यहाँ पे इसको स्टार्ट कर सकते हैं, MySQL को भी स्टार्ट कर सकते हैं, फाइल जिला, ये सारी चीज़ें। और यहाँ पे अगर कोई न्यू यहाँ पे स्टार्ट करते हैं तो आपको यहाँ पे अलाउ एक्सेस करना पड़ता है। तो इस तरह से आपको सारे जो स्टेप आप इसको कर सकते हैं। अगर इंस्टॉलेशन में कोई प्रॉब्लम आती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। या फिर एक मेथड और होता है कि आप XAMPP Server को इंस्टॉल करने से पहले जावा को भी इंस्टॉल कर लीजिए, जिससे कि आपको कोई भी इशू नहीं आता है। तो मेरा ऑलरेडी जावा इंस्टॉल है तो आप कर सकते हैं, अदरवाइज कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप इसको यूज़ कर सकते हैं कंट्रोल पैनल। इस तरह से आप XAMPP Server का कंट्रोल पैनल यहाँ पे बहुत ईजी तरीके से इसे यहाँ पे डाउनलोड इंस्टॉल कर लेंगे। तो इसके बाद यहाँ पे हम देखेंगे कि कोऑर्डिनेटर को कैसे डाउनलोड करना है, तो हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। अगर आप करना चाहते हैं तो उसको कर सकते हैं। तो फिलहाल यहाँ पे XAMPP Server का इंस्टॉलेशन मैंने बताया कि कैसे इंस्टॉल करते हैं, कैसे डायरेक्टरी को चेंज करते हैं। अगर कोई आपको इशू आता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, या फिर अगर कोई और इशू है तो आप हमें इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं। Thank you.